नमस्कार, मेरा नाम रोहित सिंह है और आप Media Darshan देख रहे हैं। अभी हम शिवसागर प्रखंड के नाद पंचायत के अंतर्गत नाथ गांव में हैं, जहां पर मुखिया प्रत्याशी अम-, डॉक्टर अमरेंद्र सिंह द्वारा एक घोषणा पत्र जारी किया गया है। इसमें कई तरह की बातें की गई हैं, जैसे कि पंचायत को भ्रष्टाचार मुक्त बनाया जाएगा, बिना रिश्वत के प्रधानमंत्री आवास योजना में, अ, जो भी है वो बिना रिश्वत का मिलेगा, या जो भी सरकारी योजनाएं हैं उसमें कमीशन रिश्वत ऐसी चीज़ें नहीं रहेंगी। और साथ ही साथ इन्होंने ये भी बातें कही हैं कि पंचायत के हर गली को ये स्ट्रीट लाइट से रोशन करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर अमरेंद्र सिंह मौजूद हैं और हम इनसे जानेंगे कि ये घोषणा पत्र इन्होंने किस आधार पे बनाया है, किस आधार पे आपने ये घोषणा पत्र बनाया, आप कैसे जानते हैं कि आपके पंचायत में भ्रष्टाचार है?
हम पंचायत भ्रष्टाचार के हमको जानकारी, हम जब पंचायत भ्रमण करते हैं तो प्रत्येक गांव में, प्रत्येक गांव में जितने भी लोग हैं उन्हीं के माध्यम से ये हमको जानकारी मिलता है।
यहाँ लिख-, आपने इसमें लिखा है कि, अ, प्रधानमंत्री आवास योजना जो है, जिसको इंदिरा आवास भी कहा जाता है, उसको बिना रिश्वत के आप मतलब लोगों तक पहुंचाएंगे जो भी इसके ज़रूरतमंद है। तो क्या आपके पास ऐसी कोई बातें आई हैं कि जिसमें पता चला है आपको कि रिश्वत लिया जा रहा है?
एकदम, बहुत लोग ऐसे हैं मेरे गांव में ही, खासकर नाद में ही बहुत लोग ऐसे हैं कि जिनको ज़रूरतमंद है उनको आवास मिला नहीं, और जो आवास जिनका ऑलरेडी पहले से पक्का बना हुआ है उनको मिल गया। इसमें उतना ही नहीं भ्रष्टाचार है, सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है कि मुखिया के जो भी लोग हैं जो नज़दीकी होते हैं, प्रत्येक गांव में हैं एक दो करके, और वो लोग पहले लोगों से दस हज़ार पाँच हज़ार लेते हैं, उसके बाद अब लेने के बाद फिर ऊपर से बीस हज़ार रुपया लेते हैं, तब जाके उसको कॉलोनी मिलता है। ये पूरे पंचायत में मेरे हर व्यक्ति जानते हैं इस बात को। और इसी के खिलाफ अभी लोगों में ये बदलाव का है कि मेरे पंचायत में बिल्कुल अभी बदलाव है। भ्रष्टाचार के खिलाफ ही मेरी लड़ाई मूलतः भ्रष्टाचार के खिलाफ है।
मतलब आपके पंचायत में जो भ्रष्टाचार का कारण है, जैसा आप बता रहे हैं कि जो वर्तमान मुखिया हैं उनके लोग हैं, तो क्या आप वर्तमान मुखिया पर सीधा-सीधा आरोप लगा रहे हैं इस भ्रष्टाचार के लिए?
हाँ, यस यस, हाँ, वर्तमान, वर्तमान मुखिया पर ही आरोप है। इससे पहले भी जो मुखिया थे उन पर भी ऐसा कुछ था, जो पच्चीस परसेंट वाला इन लोग का सिस्टम रहा है। विगत बीस वर्षों से हम भी चुनाव लड़ रहे हैं। आ, ये चीज़ पहले भी था, जब पच्चीस हज़ार कॉलोनी में था उस समय भी था, आ, आज भी है, जब भी बढ़ गया है परसेंटेज पच्चीस परसेंट ही है। अब ये कैसे होता है, क्या होता है, अब ये सारी चीज़ें जांच की विषय हैं।
योजनाओं को कमीशन मुक्त करने के अलावा और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसको आप अपने पंचायत में करेंगे जिससे पंचायत का विकास होगा?
पंचायत का विकास है, जैसे बच्चों को खेल कूद का एक भी मैदान नहीं है मेरे पंचायत में, खासकर जो मेरा नाद पंचायत है जहाँ मुख्यालय है, यहाँ भी बच्चों को खेल कूद का एक भी मैदान नहीं है। सर्वप्रथम हम यही करेंगे कि करीब करीब दो या तीन गाँवों में हमसे डिमांड किया गया, जैसे करारी गांव है, करारी में बच्चे लोग हमसे बोले हैं खेल कूद मैदान के लिए, हमने वादा किया है और नाद के बच्चे इन लोगों को खेल कूद का मैदान दिलवाना है हमको। और इसके अलावा बड़ुआ गांव में भी बच्चे लोग मेरे से बोले हैं खेल कूद मैदान के लिए, जो हम इन लोगों का पूरा कराएंगे।
शिक्षा को लेकर क्या करेंगे? इसमें आपके घोषणा पत्र में शिक्षा का भी जिक्र किया गया है, इसके लिए आपके मन में क्या ब्लूप्रिंट है, किन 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 चीज़ों को आप प्राथमिकता देंगे? जैसे इसमें आपने भवन का जिक्र किया है, विद्यालय भवन।
देखिए हाँ, अभी देखिए हमारे पंचायत में बहुत गांव में ऐसा भवन है जो एकदम जर्जर स्थिति में है, जहाँ बच्चे पढ़ने में भी हाँ, पढ़ते हैं लेकिन डर है वहाँ पर। तो उन वे सब भवन का हम उसका पहले निर्माण करवाएंगे अच्छा से, ताकि कोई आगे भविष्य में कोई दुर्घटना न हो।
नारी सशक्तिकरण का भी जिक्र है, किस तरीके से आपको लगता है कि महिलाओं का सम्मान बढ़ाया जा सकता है?
महिला हाँ, महिलाओं का सम्मान सबसे बड़ा है, जो वृद्ध हैं, विधवा हैं, इन लोगों का, जैसे इन लोगों का अभी तक राशन कार्ड भी एक नहीं है। हमारे पंचायत में बहुत सारा गांव है, वहाँ पर हम जब ये प्रचार से जब घूमने लगे तो बहुत लोग ऐसी मिली वंचित महिला जो कि कई बार जाकर ब्लॉक से दौड़कर वगैरह, अब उनके यहाँ पुरुष नहीं है, केवल महिला है, अब उनको बहुत दिक्कत है, उनको एक राशन कार्ड तक नहीं है, समझे ना। तो ये सारी चीज़ें हैं जो बराबर नारी और पुरुष मत जब बराबर है तो अधिकार दोनों का बराबर होना चाहिए और दोनों को एक भाव से देखना चाहिए।
यदि आपको जनता का मैंडेट मिलता है, अगर आपको जनाधार मिलता है और आप मुखिया बन जाते हैं और अपने इस घोषणा पत्र में किए हुए किसी वादे को आप अगर पूरा करने में असक्षम होते हैं तो अगले पंचायत चुनाव में आपका स्टैंड क्या होगा?
अगले पंचायत चुनाव में हम लड़ेंगे नहीं। अगर इसमें एक भी पूरा करने में हम अगर असफल हुए तो हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, ये मेरा वादा है। हम चुनाव लड़ रहे हैं लोगों के विश्वास के लिए और सबसे बड़ा चीज़ है आशीर्वाद के लिए। मुझको पैसा कमाना या धन अर्जित करना ये मेरे लिए ये कोई चीज़ है ही नहीं, समझे ना। तो मूल चीज़ है कि हम लोगों का आशीर्वाद प्रेम लेने के लिए और एक बदलाव, एक नया समाज हम देखना चाहते हैं पंचायत स्तर पर कि आगे आने वाला पीढ़ी जो होगा, हम पाँच साल मुखिया रहेंगे तो आगे आने वाला पीढ़ी भी उसी रास्ते पर चले कि हाँ मुखिया का मतलब होता है कि ऐसा मुखिया चाहिए, समझे ना। अगर हम अच्छा काम नहीं करेंगे तो जनता के बीच में आएंगे ही नहीं, ये मेरा वादा है। और जितना भी मेरे घोषणा पत्र में जो भी चीज़ें लिखी हुई है ये हंड्रेड परसेंट हमको यही काम करना है। ये हम लोग चार गांव के या पूरे पंचायत के लोगों से, है ना, जो भी बात हम जनता में बोलते हैं वही चीज़ इसमें लिखा हुआ है, इससे अलग हम काम नहीं करेंगे।
तो अभी आपने सुना नाद पंचायत के मुखिया प्रत्याशी अमरेंद्र कुमार सिंह को इन्होंने अपना घोषणा पत्र जारी किया है और कहा है कि यदि इन्हें मैंडेट मिलता है तो इस घोषणा पत्र में दिए हुए जितने भी बिंदु हैं, अगर इस पर ये किसी भी चीज़ में असफल होते हैं, असक्षम होते हैं पूरा करने में, तो अगला चुनाव नहीं लड़ेंगे। और साथ ही साथ इन्होंने बदलाव की भी बात कही है और भ्रष्टाचार मुक्त पंचायत बनाने की भी बात की है। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए Media Darshan के साथ। धन्यवाद।